बीजेपी के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत Delhi में है, लगातार चुनाव प्रचार कर रहे हैं और ऐसे में आज छह रैलियां होनी है और इस खबर पे ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता Delhi से अमित दुबे हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। अमित, आपसे जानना चाहेंगे कि लगातार बीजेपी अपने अपने दम दिखा रही है या बड़े-बड़े चेहरों को यूज कर रही है, इस्तेमाल कर रही है, और ऐसे में यदि त्रिवेंद्र सिंह रावत की बात करें तो आज त्रिवेंद्र सिंह रावत की छह रैलियां होनी है, क्या कुछ उनका कार्यक्रम है आज Delhi में?
देखिए, कार्यक्रम की बात करें तो पहली रैली जो शकुर बस्ती में थी वो हो चुकी है और इसके बाद विकासपुरी में ए, उनकी जनसभा चल रही है और विकासपुरी में आज दो जनसभाएं हैं।
जी
इसके बाद फिर किराड़ी में जनसभा होनी है, इसके बाद फिर नागलोई में जनसभा होनी है, फिर आखिरी जनसभा जो है वो मंगोलपुरी में शा, शाम को सात बजे होनी है। तो सुबह दस बजे से लेकर सात बजे तक शेड्यूल कार्यक्रम है, जिसे लेके लगातार खुद मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत फॉलो कर रहे हैं। और सबसे बड़ी चीज़ की उत्तराखंड में काफ़ी कुछ आबादी उत्तराखंड की जो है वो Delhi में है और उन जगहों को खास तौर पे चिन्हित किया गया, खास तौर पे प्रत्याशियों ने uttarakhand cm को इनवाइट किया और उसी आधार पे उनका ये सारे प्रोग्राम रखे गए हैं। और यही वजह है कि आप देख सकते हैं कि एक दिन में छः जनसभा, यानी शेड्यूल कितना बिजी है। सुबह दस बजे से लेकर और सात बजे तक से ए, लोगों से मिलना है, लोगों के लोग क्यों बीजेपी को क्यों वोट दे, ये सारे आंकड़े भी मुख्यमंत्री को रखने और कैसे बीजेपी का जनाधार बढ़ाए। और जाहिर तौर पर उनके भाषणों में इस तरह की चीजें जो है वो लगातार देखने को भी मिल रही हैं। जी
जी बिल्कुल, पर हमें अमित आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस प्रकार से आम आदमी पार्टी की बात की जाए तो आम आदमी पार्टी हमेशा कहती है कि उन्होंने Delhi के लिए बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ सस्ता किया है, एजुकेशन का मामला हो, खाना पीना हो या हॉस्पिटल हो, सड़क, कुछ भी कहा जाए, पर ऐसे में यदि बीजेपी लगातार रैलियां कर रही है, चुनाव नजदीक है, आठ फरवरी को चुनाव होने हैं, पर त्रिवेंद्र सिंह रावत किन मुद्दों को लेकर जनता से संबोधित कर रहे हैं, जनता के समक्ष जा रहे हैं, वो किस मुद्दों को उठा रहे हैं अपने पक्ष में?
देखिए, अगर हम त्रिवेंद्र सिंह रावत की बात करें तो बीजेपी ने हर एजेंडे को कहीं ना कहीं छुआ है।
जी।
अगर अरविंद केजरीवाल विकास की बात करते हैं तो कुछ दिन पहले ही बीजेपी ने आठ स्कूलों का ए, हाल दिखाया कि किस तरह से इन स्कूलों में पानी नहीं है और बच्चे एक दूसरे की तरफ पीठ करके पढ़ाई कर रहे हैं। तो स्कूलों का भी हाल दिखाया, जिन स्कूलों का दावा जो है वो लगातार अरविंद केजरीवाल करते रहे कि किस तरह शिक्षा के स्तर में सुधार हुआ है। तो यहाँ पे त्रिवेंद्र सिंह रावत की बात करें तो उनके बयानों में भी इस तरह की चीज़ें साफ तौर पर नजर आती हैं। पूरा पार्टी का एजेंडा तय और यही वजह है कि अरविंद केजरीवाल के हर पॉइंट पे वो वार करते हैं, चाहे वो स्कूली शिक्षा की बात हो, चाहे पेयजल की बात हो। Delhi में कई ऐसे इलाके हैं जहां पीने का पानी नहीं है, यहां तक कि लोगों को कपड़े धोने का पानी भी मुहैया नहीं होता और ऐसे बहुत सारे इलाके हैं। तो ऐसे में जिन इलाकों में पानी नहीं है वहां फ्री पानी का कोई जो विकल्प अरविंद केजरीवाल ने दिया था उसका लाभ लोगों को नहीं मिल रहा है, यहाँ तक कि लोगों को पानी भी नहीं मिल रहा है और उन सारे मुद्दों को त्रिवेंद्र सिंह रावत यहाँ पर उठा रहे हैं। दूसरा सबसे बड़ा अहम एजेंडा या अहम मुद्दा माना जाए शाहीन बाग का, शाहीन बाग को लेके के त्रिवेंद्र सिंह रावत ने आज की रैली में कहा कि कौन से लोग हैं जो शाहीन बाग को लगातार बढ़ावा दे रहे हैं। आमतौर पर जब लोग कहीं भी अनशन करते हैं या विरोध करते हैं तो दो तीन दिन में थक जाते हैं। ये कैसा विरोध है जो महीनों से चल रहा है, कौन इसकी फंडिंग कर रहा है, कौन इसे लेके इसके बैक में है, कौन इसे बैकअप दे रहा है। जिस तरह से शाहीन बाग लगातार जो है प्रदर्शन जो है लगातार चल रहा है, ना सिर्फ लोगों को परेशानी हो रही बल्कि खासतौर पर जो नोएडा आने जाने वाले लोग हैं, दस लाख से ज़्यादा गाड़ियां रोज रोज गुजरती है, वो प्रभावित हो रहे, लोग इसे लेके परेशान हैं। और ये सब जो है वो इसका ठीकरा जो है वो आम आदमी पार्टी पे फोड़ा जा रहा है। और बीजेपी की रणनीति साफ तौर पे कि कौन लोग शाहीन बाग के खिलाफ हैं और कौन लोग शाहीन बाग के साथ हैं, और बीजेपी की इस रणनीति का असर कहीं ना कहीं Delhi में दिखने भी लगा है। जी
जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा। पर जिस तरीके से अमित त्रिवेंद्र सिंह रावत Delhi पहुंचे हैं, शकूर बस्ती में संबोधित भी कर चुके हैं, पर आगे का उनका क्या कार्यक्रम है आप बता रहे हैं? नो डाउट छह रैलियां हैं, बहुत टाइट शेड्यूल होगा, बिजी शेड्यूल होगा, पर वो कितना वक्त निकाल रहे हैं और छह रैलियां किस किस जगह पे होनी है, क्या कुछ उनका कार्यक्रम है, ये भी आपसे समझना चाहेंगे।
हर जगह 10 से 15 मिनट का कम से कम भाषण होता है, 20 मिनट भी हो सकता है और हर रैली के बीच में लगभग एक से दो घंटे के बीच अलग-अलग तरह का गैप रखा गया है। विकासपुरी में रिसेंटली जो है उनकी रैली चल रही है और विकासपुरी में ही उनकी तीसरी रैली है और जब विकासपुरी का एजेंडा क्लियर होगा वहाँ पे दोनों रैलियां उनकी हो जाएगी, जनसभाएं हो जाएंगी। उसके बाद फिर अगला प्रोग्राम जो है वो उनका किराड़ी विधानसभा में है और वहाँ जाके लोगों से मिलेंगे, जो उत्तराखंड के लोग हैं, जो Delhi के लोग हैं, उनसे मिलेंगे और वहाँ पे जो जनसभा है उसे भी संबोधित करेंगे। और इसके बाद जो प्रोग्राम है वो नागलोई का है। और जैसा मैं बता रहा था कि सबसे आखिरी प्रोग्राम है जो शाम को सात बजे रखा गया, जो कि Delhi की मंगोलपुरी में है और उस मंगोलपुरी में आखिरी जनसभा को संबोधित करेंगे। उसके बाद एक पुराना किला रोड जो कि त्रिवेंद्र सिंह रावत का Delhi में आवास है, उस अपने आवास पे आएंगे। फिर आवास पे भी लोगों से रूबरू होते हैं जो लोग उनसे मिलने आते हैं, क्योंकि ना सिर्फ Delhi को लेके बल्कि उत्तराखंड को लेके भी कई लोग मुख्यमंत्री से यहाँ मिलने आते हैं, उन लोगों से मिलने का कार्यक्रम है और अगले दिन फिर शेड्यूल तय होता है। तो जाहिर तौर पे एक तारीख यानी कल की एक तारीख से लेकर और आगे आने वाली पाँच तारीख तक उनका प्रोग्राम है। लगातार इसी तरह की जनसभाएं जो है वो कंटिन्यू होती है। हालांकि अगर त्रिवेंद्र सिंह रावत की बात करें तो उनका भाषण जो है यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्य योगी आदित्यनाथ की तरह उतना आक्रामक नहीं होता है, लेकिन तथ्यों पर आधारित बातें जरूर होती हैं, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र की हो, चाहे वो पानी की हो, बिजली की हो।
जी।
और हर हर एंगल पे बोलते हैं और हर एंगल पे वार करते हैं, तो अपने तथ्यों के आधारित उनकी बातें जो है जो होती हैं वो जनता के सामने रखते हैं और उससे जनता भी कहीं ना कहीं लगा प्रभावित होती है। और यही वजह है कि उत्तराखंड के लोगों को रिझाने के लिए कहा जा सकता है कि उत्तराखंड के लोगों को बीजेपी के साथ जुड़ने के लिए उन्हें इसी उद्देश्य से यहाँ पे Delhi में बुलाया गया है, जहाँ पे उन्हें इस तरह के कार्यक्रमों में व्यस्त किया गया है।
जी बिल्कुल, और अमित कहीं ना कहीं यही वजह है कि लोग इस तरीके से बड़े चेहरे जो है, बीजेपी बड़े चेहरे को दिल्ली चुनाव में इस्तेमाल कर रही है।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया अमित तमाम जानकारी के लिए।